लेकिन आईये इस वक्त कई भाषा में अपने मन की अभिलाशा पेश करने वाले चतुरवेदी वक्ता आज के इस महान धार्मिक अध्यात्मिक यग मंडप में मंडित मंचस्त मरमग मुर्धन उद्भट विद्वानों की विद्वत मंडिली से एक परम योगी महा मना परकंड पांडित पराफ्त कोकिला कंठी सुर्धारी मधुर भाषी महान चतुरवेदी वक्ता अल्ला में वो मौलाना नसीम अलकादरी चतुरवेदी जनकपुर्धाम नैपाल को मैं परस्तूत करने जा रहा हूँ बोलिए सुभान अल्ला गुलकारी अल्फाजों मानी दे दो खुश्मू से महकती हुई मानी दे दो गुल दस्ताय अफकार हो पेशे खिद्मत गुफ्तार की अजास बयानी दे दो ना रहे ए तक्बीर ना रहे रिसालत इमाम एहमद रजा कांफरेंस अल्हुमूल्ह अल्हुमूल्ही रबिल्ग गल्मीन वाल्हा किबत निल्मुतापीन वाल्सलात वाल्सलाम गला स्यदिल मुर्सलीन वाल्सलात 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 वाल्सल वसल्म तसल्म तसलीमा कثीरा कثीरा अमा मखनु फोगु बिल्याज समीग अल्एम मिन श्यातन र्रजीम बिस्मिल्हिर्रह्मानिर्रहीम लगद कान लकुम फी रसूलिल्ही उस्वत हसन वगद कान लकुम पीज वसल्म ला युमन अहद कुम अहब इलिय। मिं वालिदी वWलदी है व微 ओलोन नास एजमन आमन्तों ब्ल्ही सदाक ब्ल्ही बुलाफ अल्बान अल्मत्यूलून करीम वनहीं उला जल कला बना शाहिदीन वाल्ब्ही रौनगी रॉब लाल्मी करीम गोसई जम्ब मनी बिसरो सामा मददे किभले दे मददे कखब Εंआ मददे गादिरियम नार या गौस याजम मीजनम दम्ज शेख अहमद रजाखा कुतु बगालम मीजनम बगिर्दा बेबला उफ्ताद कष्टी जगीफानु शिकस्ता रातु पुष्टी बहकी खाजए गुस्मान हारुनी मदद कुनी या मुगीन दीन चिश्टी फखर अद्दीन चिश्टी खुत्ब अद्दीन चिश्टी फरीद अद्दीन चिश्टी या साहिब जमाल या सेद बशर मिन वजहिकाल मुनीर लगद नुविर अल्कमर ला युम्किन फना उकमा काना हक हूँ बाओद खुदा बुजर्गतोई किस्टा मुख्तसर और कहने वाले ने क्या ही खुब कहा है कि खातिम पेगंबरां जो हादिय इसलाम है उस जगत जियोती पृतम को मेरा प्रणाम है उस जगत जियोती पृतम को मेरा प्रणाम है और पापियों को जिसने शिक्षा से किया योगी समान उसका ही अंतिम महरीशी शाही तैबा नाम है उसका ही अंतिम महरीशी शाही तैबा नाम है मुख्जज नाजरीन उ सामगीन बिला ताखिरु तमसील आईए हम और आप सबसे पहले नभी और आले नभी पर महबत के साथ संजीदगी और मतानत के साथ इस नियत के साथ आप दुरूदे पाक पढ़ें कि ओ इमाम एहमद रजा कॉन फरेंस में आने वाले सुने जन्नती मुसलमाना अभी आपने अल्हमद ल्ल्ह शायर इसलाम नदीम रजाव फैजी मधो पूरी जार खंड से अल्हमद ल्ल्ह आखा की तारीफ समात किया और मजमा में एक कैफ तारी थी एक पुरसमा था लोग ऐसा महसूस कर रहे थे के बजाहिर हम लोग हिंदुस्तान की सरसमीन मौना में बैठे हैं मगर हमारा दिलो दिमाग मदीने का सेर कर रहा है तो ओ मौना और कुर्बो जवार से आने वाले मुसलमा नहाँ आप इस अंदास से नभी और आले नभी पर दुरूदे पाग पड़ो कि आपका अंदास ये पताए आपकी जजबा तो एहसासाथ से ये पता चले कि वाकई आज की शब मौना में आने वाले लोग किसी दुनिया दार के दीवाना नहीं बलके मदीने के ताजदार के दीवाने बैठे हैं या रसुल्ला तो जिन को जो दुरूदे पाप यादे बावाजे बलंग पड़ने सियदीना वे شबिएना वे अवीबीना वे तक लूबिना वे मावना वे मुल्ज श्लातमु अशलमा अलिकamment या रसुल्ला love ऐसे ने ऐसे नहीं नाजीं को अजजिए समझ करके ज़रा हातों को लहरा करके प्यार से बून ले सुख़ानल reference मैंने पहले ही का कि आप इस अंदाज से बैटो कि आपको एसास हो कि वाकई कोई देखे या ना देखे मेरे आका हम गुलामों को देख रहे हैं सुभान आला तो ज़रा हातों को लह राकर कि प्यार से बोलो सभी लोग सुभान आला हजराते मौतरम अब आओ मैं आपको बताने जा रहा हूँ मेरे आका की क्या शान है इसको मकमल कोई इनसान क्या करे बयान जबके खुद खाली के आइनात आका की शान को करता है बयान आला हजरत अजीम बरकत मुझदीदे दिनो मिलत इमाम इश्को महबद अश्या इमाम अहमद रजा खान फासिले बरैल्वी गलगी रामा वरिद्वान जब अपने नभी की मदहु सताईश को बयान करना चाहते है आपने कुरान के पारों को देखा पारों में एक एक सूरतों को देखा सूरतों में एक एक आयतों को देखा आयतों में एक एक हुरूफों को देखा जब अपने नभी की शान में अल्लाँ के मुकमल कलाम कुरान पाक को देखा तो अपने कलम को उठाते हैं इमाम अहमद रजा खान फरमाते हैं ऐ खलम लिखे क्या लिखे अल्लाँ की सरतबा कदम शान शान है ये अल्लाँ की सरतबा कदम शान है ये इनसान नहीं इनसान वो इनसान है ये और कुरान को इमान बताता है इनहें किने आमना के लाल को अबदुल्ला के दुर्रे यतीम को हम गुनहगारों को मैदाने महशर में शबात की भी आता करने अपने कलम को उठाया और इश्क मुस्ताफा में कहा आए कलम लिखे अरे जान है इश्क मुस्ताफा रोज वजू करे खोड़ा जिसको हो दर्द का मजा ना से दुआ उठाये जरा महबद से बोलिए सुखान अल्ला हजराते मुतरम आईए मैं आपको आज के इस पवित्र सभा में जिन लोगों की जिद थी जी जी इन्शालला मैं अगर इस हमारे पवित्र सभा में हिंदु भाई विराजमान है हमारे मुस्लिम भाई उपस्तित हैं उन सब को इमाम अहमद रजाग खान कॉन्फरेंस में खुश आमदीद और मरहबा है वो ये सुखान अल्ला है हजरात अब आईए हमारे आली जनाब चचचा जमील अखस्तिताब माशालला और आली जनाब चचचा मौती साथ इन लोगों ने बड़े जितो जिहत के साथ मुझे आज की शब के लिए रोका आने वाले सुनने वाले सुनाने वाले सब की हाजरी को कुबूल फर्मा ले के दिया आमें हजरात अब आईए मैं आपको डिरेक्ट उधर ले चल रहा हूँ क्योंके हमारे हिंदु भाई कल्भी इंतिजार में से जैसा के मुझे सुनने को मिला लेकिन मेरा वक्त तो बिलकुल सेरी का वक्त खत्म हो रादब कब आया था हजरात कुने आज मेरी तकरीर का उन्वान टोपिक क्या है ये है के धर्म तोड़ता नहीं धर्म तूटे दिलों को जोड़ता है बोले सुहाना हर्म तोड़ता नहीं सदर जल्सा हदरत अल्मा मुहम्मद अली उल्कादरी माशाणला सुहानला तो भी तश्रीफ फरमाएं माशाणला आज मुकमल आपकी सदारत काम्याबी की तरफ रमा धुआ है माशाणला इसी तरीके से होना भी चाहिए मैंने कल मुक्तसर कहा भी था पूरी जिम्मेदारी कौन गलत पड़ रहा है कौन साही पड़ रहा है कौन साही बयान कर रहा है मुझे रहसनों से खरस नहीं तेरी रहबरी का सवाल है हजराते मौतरम तवज्जों के साथ सुनिए सदारत इनकी है रहबरी इनकी है इसमें गणबरी होगी तो डाकू से पूछा नहीं जाएगा रहबर से पूछा जाएगा इसलिए माशाईला आज मुकमल तोर से अपनी स ज़रा सभी आदमी बोलेंगे अगर पीछे वाले लोगों तक हमारे हलीम साउंड एंड लैट की आवाज पहुँच रही है तो आप भी बोल दीजी और जिन तक नहीं पहुँच रही है उनसे कोई शिकायत नहीं है धर्म तोड़ता नहीं धर्म तूटे दिलों को क्या करता है ओ फिला सटवाले भाईया सेलाम अल stuk अबी राद का धाई नहीं पज़ाइंजब आपका आउट ओअव करू रहा है अच्छा आ गया रहा है माशालला सुखान अल्ला जरो बोली सुखान अल्ला अगर किसी का आउट ओफ कंट्रोल हो तो जा सकते हैं है नहीं तो आप अकेले बैठ जाएंगे इधर दुर से दस भाग जाएंगे जरा सुनें धर्म तोडता नहीं धर्म तूटे दी लोगो क्या कहा जरा उनका एक दोहा सुनिये महबत के साथ बोलिये सुखान अल्ला क्या कहा कि भला किसी का करे न सको तो अरे बोलिये न भाई अरे अच्छा इसका जो मतलब मफ्रूम है अच्छा है जहां पर गड़बडी रहेगी पहले मैं मना कर दूंगा आप तेंशन की रहें समझ रहे हैं जरा महपत से बोले सुखान अल्ला के भला किसी का कर न सको तो बुरा किसी का मत करना माशा अल्ला हमारे अंजार भाई का मुबारक नाम है अब डॉक्टर एक बाल का शिर्प नूंगा तुम जाद उपर चला जाएगी तुम जरा महपत से बोले सुखान अल्ला यार से कि भला किसी का कर न सको तो बुरा किसी का मत करना और पुस्क नहीं बन सकते हो तो काट बन कर मत रहे ना पुस्क नहीं बन सकते हो तो काट बन कर मत रहे ना हजराते मुतरम अब आओ मैं आपको खुदा की वहदानियत पर अल्ला की एकता होने पर अल्ला की जात को जितो जिन्स की तोहमत से पाक होने पर चार दोहा सुनाने जा रहा हो किताब का नाम नोड करो हमारे पुरिया हिंदु अगर विराजमान है तो рिकार्डिंग कर सकते हैं अगर अपने खर पे बैढ़ कर सुन रहे हैं तो वो नोड कर सकते हैं लिख सकते हैं और इस दावे के साथ मैं आपको राम चरितर मानस से ये चार दोहा सुनाने जा रहा हूँ ताकि आपके हिर्दे में आपके सीने में अगर कुरोद की अगनी जल रही हो तो कुरोद की अगनी निकल जाए और हम सब का सीना इश्क नभी का मदीना बन जाए हजराते मौतरम तवज्जो के साथ सुनना कुछ लोग कहते हैं ये मुस्लिम धर्म के मानने वाले बड़े ही उदंड होते हैं बड़े ही इस तर बड़े ही अजीव टाइप के होते हैं ना जाने क्या क्या कहते हैं लेकिन मैं उनको संबोदित करना चाऊँगा उनको दावते फिक्र देना चाहूंगा ओ लोगो कसम खोदा के आपने मज़भ इसलाम की हकानियत को पढ़ा नहीं है आपने इस्टडी नहीं किया है आपने मुताला नहीं किया है आज भी दुनिया का कोई दुष्ट से दुष्ट मनुश्या अगर मुहम्मद अरबी सलाला वलिजी वसल्म की जीवनी को पढ़कर सीने पे हाथ रख करके अगर फैसला करेगा तो यही कैदा नजर आएगा इसलाम को पेदार तो हो लेने दे हर कॉम भुकारेगी हमारा है इसलाम और कौम पुकारेगी हमारा है इसलाम हज़राते मुतरम आईए आप सुनिए माई कापरेटर जाब है ए बाबो तुम्हारा नाम क्या है खड़ा हो जाओ खड़ा हो को बताओना क्या नाम है माशालला लेकिन मुकमल ना ना पूरा अब मैं पूछने में भी शक मश्चुक हो जाता हूँ अब किसकी तवज्ज़ चाओं सुनिए किताब का नाम राम चरितर मानस इसके राइटर का नाम लेखक का नाम मुसनिफ का नाम हमारे चज़जा चमील अखतर साब है यहाँ पर मुतियू रह्मान साब है अच्छा अब वो कल कहेंगे चत्रवेदी साब की तक पिर नहीं सुनियाँ फिर जलसा रखा जाए सुआना अब सुनिएगा तवज्जो के साथ किताब का नाम राम चरितर मानस इसके राइटर का नाम लेखक का नाम मुसनिफ का नाम राइटर इन इंग्लिश लेखक इन हिंदी एंड नेपाली मुसनिफ इन अर्दू हमरे में लेखक बोलता है मुसनिफ इन अर्दू राइटर का नाम है श्री तुलसीदा जी अब ये चार दोहा जो मैं आपको सुनाऊंगा ये रामचरित्र मानस के किस कांड के अंदर है कांड का नाम सुनिए कांड का नाम है बाल कांड उसके पेज नंबर पिरिष्ट संखिया सफ़हा नंबर पेज नंबर 94 पिरिष्ट संखिया सफ़हा नंबर 94 अब ये किताब च्छपी किस च्छपा खाना से है ये भी आप सुनिए च्छपा खाना का नाम है सुनिए च्छपा खाना का नाम है गीता प्रेस गोरत पूर ये किस सन में च्छपी है एडिशन की चेंजिंग होने की वाज़ा से सफाहात में पेज नंबर में चेंजिंग आती इसलिए मैं एडिशन भी बता रहा हूँ सिन्ने इशायत भी बता रहा हूँ मत तब मैंने बता दिया अब सिन्ने इस इशायत सुनिये ये किताब कब छपी है उनीस सो सरसठ में छपी है बहुत पुरानी किताब है मेरे घर पे अवैलेबल है उपस्थित है मौजूद है मैं अपने हिंदू भाईों को संबोदित करके कहना चाओंगा मैंने हेवाला बताया है ओ मेरे हिंदू भाईों आप हेवाला नोट कर लो अगर आपके पास ये पुस्थित हो तो आप खुद अगर पढ़े लिखे हो तो पलट करके देख लेना अगर खुद पढ़े लिखे नहीं हो तो अपने धर्म गुरू से जाकर पूछना उन से कहन आने वाला नेपाल से आया था उसका नाम नसीम अलकादरी था ओ मेरे धर्म गुरू उसने हमारी गरंथों को पढ़ा है उसने हमारी पुस्तकों को पढ़ा है ओ मेरे धर्म गुरू आप ये बताये के पढ़ने वाला ने सही पढ़ा है पढ़ने वाला ने सत्या पढ़ा है बताने वाला ने सत्या बताया है वो मेरे प्रिय हिंदू सजन भाइयो अगर आप के धर्म गुरु कह दे बताने वाला ने सच बताया है व नहीं तो कम से कम इतना जरूर कह देना कि जब खुला में नबी इतना सचा है तो उसका नबी कितना सचा होगा माशाला आप लोग सुना चाहते हैं वो चार दोहा कितने लोग सुनना चाहते हैं जरा दोने हादे को उठाईए और कुछ लोग सुच रहा है कि जल्दी से खतम कर दीजैना नहीं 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 सुच रहा है जरा महबत के साथ बोले सुछान ला मैंने कल्भी बताया था और अकसर जगव बताता हूं मैं उन चत्रवेदियों मैं से नहीं हो कि मैं फेक के चला जाओ लपेटना आपको पड़े मुबार्ट भाई हमें 2014-15 से जानते हैं इनके यहां सालाना उर्थ होता है उसमें कई बार मेरी हज़दी हो चुकिये माशाला अलहम जो भी बताओंगा मुकम्मल हिबाले के साथ ना मिले तो नसीम अलकादरी का गिरिवान पकड़ दे मिल जाए तो फकत अतनी तरखास थैं दामने मुस्तफा पकड़ ले हजराते मुटरम तवज्जों के साथ सुना चार दोहा मैं सुनाने जा रहा हूं और इसके तरजमा में इसके तराजिम और मफाहिम और मतालिब में कहीं से कोई कमी नहीं है इसलिए मैंने इस दोहा में अफजल जिक्र पवितर बरहम सुत्र ला इलाह इल्ला का समवेश कर दिया है जरा बोलिए सुछान अल्ला यानी बढ़ोती ली कर दिया है आप सुनें इन्शालला अगर आप दिल जमई के साथ सुनेंगे तो आपका इमान जगमगाने लगेगा बोलिए सुहान अल्ला अब वो चार दोहा सुनिये लेकिन इससे पहले मेरी आदत सुनिये मैं ला इलाह इलाला पढ़ोंगा तो मेरे साथ आपको भी पढ़ना पढ़ेगा जरा जोर से पढ़कर बताएए क्या पढ़ना पढ़ेगा माशालला इधर वाले में को दम है इधर वाले बेदम है जरा आप लोग बोलिए क्या पढ़ना पढ़ेगा एक बार आप पढ़कर बता दिएए क्या पढ़ना पढ़ेगा अब दोनों आदि मिलकर के बताएए क्या पढ़ना पढ़ेगा माशाआलला बुखाणिया और जब मैं दोहा में लंबी शाश लो तो स्वाण आलला कहे देना है चलिए मैं फिर से बताता हो ठीक है अब सुनें महबत के साथ मेरे साथ पढ़ें लाएलाएलाएलाएलाए शिद्डु भाई की तरह गए शिद्डु फिलीस कोम है हो कह रहे हैं हजरत आईसी संस्क्री सुनाईएगा कि कभी सुने नहीं हो हम कहे तो उसमें तुफिर लोडिया श्रीफ सी लोड़ी श्रीफ इस समय से लाना पढ़ेगा है ना जरा महबत के साथ सुनें अब मेरे साथ पढ़ें ला इला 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 श्री तुलसीदा जी ने लिखा क्या लिखा थोड़ा साई को बढ़ा देजे साण बढ़ा देजे महबत से वोड़ी शुवहार आला क्या लिखा कि बिनो पदे चलाएं सुनें बिनो काना कर बिनो करम करें भी धिनाना ला इला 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 कि आननी रगिता सकली रस भोगी बिनों बाने बकिता पड़ जोगी ला इला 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 कितन बिनों परसा नयन बिनों देखा ग्रहाई ग्राण बिनों बास से असे सा ला इला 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 सब्भाति अलोगी किकरेने महिमा जा सुजाई नहीं बरने ला इला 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 लेट इंटो हिंदी एंड अर्दो एंड इंग्लिश समात कर लीजिए ज़रा महबत के साथ एक बार बोल दो सुहान अल्ला अल्ला तबारका वताला का अल्ला तबारका वताला ने जो हम उन गुला में मुस्तफा को कलमा अता किया है इसका जब हम ट्रांशलेट इंटो अर्दो या ले अर्दो में तरजमा करेंगे तो इसका तरजमा ये होगा नहीं है कोई मापोच सेवाए एक अल्ला के जब हम इसका हिंदी में अर्थ बयान करेंगे तो इसका अर्थ ये होगा नहीं है कोई पूजन के लाइक सेवाए एक इश्वर के और जब हम इसका इंग्लिश में तरजमा करेंगे ट्रांशलेट इंटो इंग्लिश करेंगे तो इसका अर्थ ये होगा दियर इस नो गॉड बट गॉड वन विड़ाट सेकेंड अब आप तवज्जों के साथ सुनना अल्ला तबारका वा ताला का जो फरमान है हम और आप समात किये लेकिन अब आईए हम अपने हिंदु भाईयों की गरंथ से वो चार दोहा जो मैंने आपको सुनाया है इसका अर्थ बताने जा रहा हो तवज्जों के साथ सुनना और फिर अपने सीने पे हाथ रख करके फैसला करना कि हग पर कौन है हजराते मौतरम तवज्जों के साथ सुनना आओ मैं आपको बताओ श्री तुलसी दाजी ने लिखा बिनु पद चलाई सुनाई बिनु काना यानि वो इश्वर वो अल्लाः अब एक बात का मैं ब्याखिया यहां पे कर देता हो एक सदर जल्सा साथ थोड़ी सी तश्री कर देता हो नहीं तो कल आपको पकड़ लेंगे यह उल्माई किराफ कहेंगे कि क्या बात है हम लोगों के मक्तब में पढ़ाया जाता है कि अल्लाः की जात को इन नामों से फुकार ना जाइज नहीं है कोई चतरवेदी महोदे महराज कभी गौड कह रहे थे कभी इश्वर कह रहे थे कभी परमात्मा कह रहे थे कभी प्रॉबू कह रहे थे आपने क्यों नहीं रोका अगरात ये सुवाल आप से हो सकता है तो होने वाले सुवाल को अभी मैं रद कर देता हूँ आप तवज्जो के साथ सुनिए आप कहिएगा नसीम القादरी जब आप जानते है कि अल्ला की जात को इन नामों से पुकारना जायज नहीं है तो आप ऐसा क्यों कर रहे हैं तो मैं आपको बताओंगा मैं बहस्यत चत्रवेदी आया हो सिर्फ मुस्लमानों को समझाने नहीं आया हो हिंदू को भी दिन की बाते बताने आया हो उन तक भी पेगामे इसलाम पहुचाने आया हो हकानियत इसलाम बताने आया हो रब रब रख्मान रख्मान की रट लगाँगा तो वो कल कहेंगे कि कैसे चतरवेदी आये थे दोहा तो पढ़ा मगर उसका अर्थ हम लोगों को समझ ही में नहीं आया तो हदराते मुतरम मैं जो इन नामों का परियोग करूंगा इन शब्दों का परियोग करूंगा तो कोई ये न समझे कि इमान और इकाहन के साथ नसीम अलकादरी कह रहा है बलके नसीम अलकादरी अगर इन शब्दों का परियोग करता है तो सिर्फ इफ़ाम और तफहीम के ल श्री तुर्सी दाजी ने लिखा कि हम जिसे इशुर कहते हैं हम जिसे परमातमा कहते हैं हम जिसे गौड कहते हैं प्रभू कहते हैं हमारे मुस्लिम समुदाई के लोग जिसे अल्ला कहते हैं जिसे खुदा कहते हैं जिसकी जात को रह्मान और रहीम कहते है उसका कल्पना हम कैसे करें तसवूर इलाह कैसे करें तो श्रीतुलसीदा जी ने कहा बिनु बद चलाई सुनाई बिनु काना कर बिनु करम करें बिधी जी नाना बोलो सुछान लाई श्रीतुलसीदा जी ने कहा कि वो हम जिसे ईश्वर कहते है उसकी जात ऐसी है हमारे मुस्लिम समुधाई के लोग जिसे अल्ला कहते है उसकी जात ऐसी है जो पैर से पवित्र है पैर से पाक है मगर फिर भी चलने का काम करती है कान से पाक है मगर वो अल्ला की जात संसार की हर कड़ी और धीमी आवाज को बराबर सुनता है बोलो सुछान लाई वो अल्ला तबरकब ताला हाथ से पाक है मगर संसार का हर एक वो काम अंजाम देता है जो उसकी शान के लाईक है हदराते मुतरम अब आगे तवजो के साथ सुनना दूसरे दोहा में श्रीतुलसी दाजी ने लिखा तन बिनो परसा नैन बिनो देखा ग्राह इकान बिनो बास असेसा वो अल्ला दूआ चा से पवित्र है मगर फिर भी असफर्श करता है वो अल्ला आख से पाक है मगर फिर भी संसार की हर खुली और छुपी शैं को दे taxi ताहे बोलो सुछानला वो अल्लाह की जात नाक से पाक है मगर संसार की हर अच्छी और बुरी खुश्बों को जान ताहे बोलो सुछानला असी सब भाती अलोकी की करनी महिमा जा सुचाई नहीं बरने तन बीनो परसा नयन बीनो देखा ग्रहई ग्रान बीनो पास असे सा आनन रहीता सकलरस भोगी बीनो बानी बगता बढ़ जोगी नकीब आजम हिंदुस्तान कोह ना मश्क नकीब हजरत अल्ला मा घुलाम मुज़किर की तवज़ो चाहूंगा चुके इनकी सोहबत में रह करना जाने कितने खत कितने इमाम खतीब बन गए बोलिये सुहानला हजरत मादरम मैं इनकी तवज़ों के साथ आप तक पहुचाना चाहता हूँ श्रीत तुलसीत आजी ने लिखा क्या लिखा के तन बिनो परसा न यन बिनो देखा ग्रही घ्रान बिनो बास असे साथ हसी सब भाती अलाओ की कि करनी मखिमा जासु जाई नहीं नहीं बरने यानि वो अल्लाह की जात जिप्रा से पवित्र है जबान से पाक है फिर भी बहुत ही योग्या वक्ता है फिर भी कलाम करता है फिर भी वो बात करता है लेकिन कैसी बात करता है कैसा कलाम करता है ऐसा कलाम करता है जो कलाम हिक्मत और मौविजद से भर पूर होता है बोलो सुछान लाँ अंतिम दोहा में श्री तुलसी दाजी ने लिखा असी सब भाती अलोकिक करनी महिमा जासुजाई नई बरने यानि उस अल्लाह की जात ऐसी मशियत वाली है ऐसी बड़ाई वाली है के पूरे संसार के मनुश्या और जिन मिलकर पूरी काइनात की शै मिलकर अगर कमा हक हो उस रब काबा की तारीफ करना चाहे तो सब की की हुई बड़ाई कम हो जाएगी मगर खोदा की शान मुकमल बयान नगी होगी नारे तक्बीर नारे रिसालत उल्माई किराम अरे उल्माई किराम है जरा महबद जी बुली सुछान अल्लाए खाली आप लोग शायर के लिए ही नार लगाईएगा शायर नजमे आपको सुनाते हैं और खतीब नश्र में बताते हैं जरा महबद से बुले सुछान अल्लाए अब आप तवज्जो के साथ सुनें धियान से सुनिएगा शिरीत तुलसीदा जी का चार दोहा अपने सुना आप इमानदारी से बताएएगा कहीं से भी मुफ्ती विलाल साथ के लाद तश्रीफ फरमाएगा आले रसूल हुजूर से अबदुल वदूल साथ विलाम दजिल लाली वनुरानी सादात पुरसीवान विराजमान है अब इन उल्माई किराम से पूछिए के हुजूर इन्होंने दोहा सुनाया इसमें कहीं से भी शान ऐ खुदा में अजमत खुदा में रिफqत खुदा में कमी है तो ये उल्माई किराम कहेंगे कहीं से कमी नहीं मुकम्ल पर्फिक्ट का है तो ये तो हिंदू भाई की गरंट से उनके लिए ये हिदायत की बात THी उनके लिए सत्या मार्ग दर्शाने की बात थी अब आओ मुसल्मान हो हमारा जिस पर इमान है उसका नाम गुर्ण है बोलो सुहानलाद हमारा जिस पर इमान है उसका नाम गुर्ण है आओ कुर्ण से पूछते हैं ऐ अल्ला की मुकदस और पाकीजा किताब ए आल्ला की लाले बार्यब और लाडिली कीताब तू ये बता। कि तस़वर इलाह का हमारे अंदर कैसी सुच होने जाए अल्ला की जात को हम कैसे मनें तो अनलाह तबारख वत राला का पुर्गान हमें जवाब देता है ओ पहले यमान सुनो सुनो अल्ला तबारक वाताला कुरान करीम में फर्माता है तीसमा पारा में सुरह अखलास के अंदर अपनी जात के बारे में इलान कर रहा है खुल हुआ अल्लाहु आहद बोरिये सुखान ल्लाहु अल्लाहु खुस्समद लब अंगलित वल्म यूलदे वल्म यको लगुद्धो कुफवन आहद बोलिये सुखान वाई कुरान सुन आई बोलिए तो क्या सुन कर के बोलिएगा अहलि इमान बोलता है सुन कर Quр'ान जरा महबत से बो वो सुखान ल्लाह बारेक वात ओना परमाता है कुल ऐ मैभू बाप कह दीजिए फरमा दीजिए इलान कर दीजिए पबलिक सिटी कर दीजिए प्राचार कर दीजिए लोगों को बता दीजिए के ओ लोगो तेरे अल्लाह की जात कैसी है वो बुर सुछानला अल्लाह फरमाता है आइन मेभू बाप कह देजिए उन्हु अल्लाह अहद अल्लाह एक है बोलो सुखान अल्लाह अल्लाह समद अल्लाह बेनियास है लम यलिद वा लम यूलद वो ना किसी का पाप है ना किसी का बेटा है वो लम यकुल लहू कुफवन अहद और वो ऐसी निलाली शान वाला है ऐसी अजमत वाला है ऐसा बेनियास है के वो रब काइनात एक है बोलो सुखान अल्लाह हजरत मुद्रम ओ मौना और बाहर से आने वाले मुसलमानों अब आप इमानदारी से बताना आपने श्रीतु सिदा जी का चार दोहा सुना कुरान पाक के मुकमल सूरत का तरजमा समात किया अब आप बताओ इमानदारी से क्या तस्वर इलाह में कहीं से फर्क नजर आ रहा है तो आप कहोगे नहीं तो मैं कहना चाहूंगा ओ लोगो फिर आपका सुआल होगा के हम में और हमारे हिंदु भाई में फर्क क्या है ओ लोगो मैं आओ मैं आपको बताओ उल्मा की खुसुसी तवज्जों के साथ आप तक ये बात पहुचाना चाहरा हो तो क्या हम कह सकते हैं कि तुल सीदाजी ने कुरान जैसे दोहा लिख दिया है तो ये उल्मा फर्माएंगे हर्गिस नहीं अरे जब अरबी ने कुरान की तरह एक सूरत नहीं बना पाया तो अजमे कहां से बना पाएंगे तभी तो आला हजरत अजीम बरकत मुझदीदे दिनो मिलत एमाम इश्गो महबत अश्जा एमाम अहमद रजा खान फाजिल बरेविया लिए रह्मा वरिद्वान ने अपने कलम को तोड़ दिया और लिखा क्या लिखा जरा बो सुखान अल्ला के तेरे आगे यो हैता बेला चे के तेरे आगे यो हैता बेला चे तेरे आगे यो हैता बेला चे के तेरे आगे यो हैता बेला चे के तेरे आगे यो हैता बेला चे अरे कोई जाने मुह में जबान नहीं नहीं भले के जिसम में जान नहीं कोई जान मुह में जबान नहीं नहीं बेले के जिसम में जान नहीं हजराते मुतरम बस इन ही चार दोहा के मैं मुक्तसर तश्रीक करने जा रहा हूँ तवज्जो के साथ सुनना अब मैं यहां से रोश्णी देखाने जा रहा हूँ अब अल्लाह जिसे तौफीक न दे इनसान के बसकी बात नहीं फैजाने महबत आम तो है और फाने महबत आम नहीं हजराते मुतरम अब आप बताओ श्री तौसिदा जी का बोहा सुना पुरान पाकी मुकमल सुरह अखलास का तरजमा सुना कहीं से फर्क नजर आए तो आपको होगे नहीं तो फिर हम में उनमें कहां फर्क है आओ मैं आपको बताओ मेरा रब तुम्हारा रब क्या कहता है हुआ ल्लाहुनौ देखिए आप ये सुचने होएगा कि नसीम अलकादरी वो चत्रवेदी है जो कमेडी हो तो अलहम्दुलिल्ह ऐसा नहीं है मेरे साथ हाँ आज के दोर में खान साथ लोग चत्रवेदी कमेडी करने वाले को समस्ते हैं कि कल भी कह था कि जितना हाथ पर भाज ले क्या हद्रत विसक्रीफ या समझ मैं आये या मुझा मैंने जो दुखा पड़ा आप रिकार्डिंग अगर कर रहे तो आप इस्लिख सकते मैंने पहले का कि नहीं नहीं कि प्रतिश अपर हैं जरा महबत से बोले सुछान अल्लाह ऐसे ने यह ऐसे ने अगर आप वो वाकई सुनने के मजाज में है तो एक बार हातों को लहरा करके बोले यार रसुल लाह सभी आदम सभी आगल मगल में देख लिए कोई सुरा है तो उनको जगाए चल्दी से जगाए चुछे बड़ी इंपोटेंट बात सुनाने जा रहा ह। जरा महबत से बोले सुछान अल्लाह अब अल्लाह फर्माता है अल्लाहनूर अल्ला क्या है जरा जोर से बोड़ी अल्ला क्या है नूर है अब मैं फर्क बताने जा रहा हूं कि फर्क का प्या है ग्रांट अनुसार खुदा की वादानियत में फर्क नहीं है आमल अनुसार फर्क है अल्ला क्या है अल्ला नूर है और जब वो नूर है तो अल्ला तबारक वाताला ने जब अपनी जात को पहचनवाना चाहा तो किसको पैदा किया अपने नूर से नभी के नूर को बनाया अपने नूर से नभी के नूर को बनाया और मेरे आका खुद फर्माते हैं अव्वल मा खलक अलाव नूरी वकुल्ल खलाइक मिन नूरी वा अना मिन नूरिल्लाः आका फर्माते हैं कि अल्ला तवारे कवा ताला ने सबसे पहले मेरे नूर को पैदा किया फिर मेरे नूर से काइनात की हर शेय को पैदा किया वा अना मिन नूरिल्लाः और मैं अल्लाह की नूर से हूँ सुछानल्ला अगर हिंदू भाई क्या कर सकते हैं गुरू बंदना के अंदर उन्होंने लिखा अखंड मंदला कारण भियापतियें चराचरम तप अंदर शितियें तसमें श्री गुरू बे नमा गुरू ग्रहमा गुरू विष्णो गुरू देओं महश्वरा गुरू शाग चाद पर ब्रहमा तसमें श्री गुरू बे नमा तब तरभ्यन जगत गुरू तुभिया मैं सर पैबुल सुभानला उन्होंने कहा कि अल्लाह की जात वो है उस वो एक लाइट है वो एक रोशनी है जिसका परकाश काइनात के जर्रा जर्रा में है जल्चर हो या थल्चर हो धर्दी हो या कगर हो अकाश हो या पताल हो काइनात के हर शय में उसका नूर मौजूद है हञवात-े-मौत-रॅ drowning, Allah के नभी के फरमान के मुटाबिख अपने नभी के नौर को पैदा करने के बाद, बनाने के बाद नभी के नौर से काइनात की हर श्य को बनाया, तो पता क्या चला कि सम्न्दर की सैलानी की अंदर, आलओ का नौर है मौचो की तुख्यानी के अंदर अल्लाह का नूर है दरिया की रवानी के अंदर अल्लाह का नूर है पेड़ के अंदर अल्लाह का नूर है समंदर के अंदर अल्लाह का नूर है पत्र के अंदर अल्लाह का नूर है हम भी मानते हैं वो भी मानते हैं लेकिन हमें उनमें कहां पे फर्ग है ओ लोगों हमारे जिंदू भायों ने जैसे ही सुरज के अंदर अल्ला के नूर को देखा अक्सरियत इस जानिब है के सुएम सुरिया को ईश्वर मान लिया चंदर के अंदर देखा चांद की अबादत करना शुरू कर दिया पेड के अंदर अल्ला के नूर को देखा पेड की अबादत शुरू कर दिया पत्थर के अंदर अल्ला के नूर को देखा पत्थर की अबादत शुरू कर दिया समंदर की सैलानी के अंदर देखा समंदर को अपना माबूद मान लिया घरिया की रवानी के अंदर देखा घरिया को अपना माबूद मान लिया अगनी के अंदर अल्ला के परकाश को देखा अगनी को स्वैमी शुर मान लिया लेकिन हम मुसलमानों को अल्ला के नभी ने ये शिक्षा दिया है तालीम दिया है ओ लोगो काइनात की हर शेय में अल्लाह का नूर है मगर अबादत के लाइख सिर्फ अल्लाह की जात है सब्सक्राइब के वाले ने कहा खलम को तोड़ दिया महपत से एक बार बोलो सुभान अल्लाह अब इंड की तरफ मैं आ रहा हूँ अगर आप साथ दो तो और बढ़ों नहीं तो खत्म की तरफ आ गिया महपत से बोलो सुभान अल्लाह के दिया देश जिसने की ही मालिकी भक्ति का दिया देश जिसने एक ही मालिकी भक्ति का अरे देश जिसने एक ही मालिकी भक्ति का अरे वही निरे धन के दाता है निहातों के सहारा है और आका की शान देखो जरा महपत से एक बार बोलो सुभान अल्लाह के किया जिसे की भविश्वाने सबी नबियों रसुलों ने किया जिसे की भविश्वाने सबी नबियों रसुलों ने अरे खुजोरों की चाटाई पर वो जीवने को गुजारे हैं ओ लोगो दुनिया में रहो दुख में रहो या सुख में रहो अल्ला को याद करते रहो जब अल्ला को याद करते रहोगे अल्ला तुम्हारे सर से बलाओं को दूर फरमा देगा कहने वाले ने का क्या कहा जड़ा महबत से बोली ये सुखाना हिंदू अगर परिशानी में पढ़ जा है क hijos में पढ़ जा ठीक हो जाए, तो खुद भी नाचे, बेशर्मी की हद तो ये हो गई, कि अब मुसल्मानों में भी कहीं कहीं देखा जाता है, कि उसकी माँ बहन बहु बेटी भी नाचती है, अस्ताखुरूला, माजल्ला, सद्वार, माजल्ला, जी जी, बुल रहो, बुल रहो, जरा महबत से बोल ये सुहान अल्ला, जरा सुनेंगे, तो श्री तुलसीदा जी ने, राम चरितर मानस के अंदर लिखा, क्या लिखा, बहुत अच्छी नस्यात है, जरा महबत से एक बार बोलो, सुहान अल्ला, कि दुख में सुमेरने हैं सब करें के दुख में सुमेरने सब करें, सुख में करें न को के दुख में सुमेरने सब करें, सुख में करें न को और जो सुख में सुमेरने करें तो, दुख का है को है का भी राम करें सुमेरनें मतलब दोनों में फर्क समझते हैं तो जाग करके बोलना फर्क समझते है तो जराजाग करके हातों को लहरा करके बोलिए सुभान आल्ला माशाला तो क्या का श्री तुलसी दाजी ने कि सुख दुख में सुमीराने सब करे सुख में करे न कौई और जो सुख में सुमी रहने करे तो दुख का है को है कबीरा दुख का है को है हजराते मुतरम अब आपका आपकी तवज्ज़ और चाहूंगा हमारे मुती चज़ा साब ने का कुछ संस्क्रीट बोला जाए तो जरा महबत के साथ आप सुनना चाहते हैं किताब का नाम नोट कीजिए किताब का नाम है भाद रंग देश को टक्छती इसके राइटर का नाम माशा लाइटर का नाम जिन्दाबाद का नाम अब लाज्टे बस एक लुहां सुना कर देए खतम कर देता है आला हज़राद हाँ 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 आने दीजे देखे इसके बाद इंशालो एक कुर्सी दीजे ना बाई एक कुर्सी दीजे नारे तक्बीर लारे रिसालत, पासबाने खिताबत, मुहाफिजे एहले सुन्त, नाशिरे मसलके आला हजरत, मुनाजिरे इसलाम, मुबलिगे सुनियत, हजरते अल्लाम गुलाम रब्बानी अलाहबादी माशालला, माशालला, सुछानला, जर्रा माशालला, अब बैठ जाए, जल्ली से बैठी, बस मेरी गुफ्तकु खत्म हो रही है, उसके बाद इन्शाबला, शायर एहल सुनत, हजरत इहसान, शागिरह सहाना करेंगे, जर्र महबद से बोले सुछानला, और प्यार से बोले जाने कैसा कैसा शिक्षा दिया जाता कैसी कैसी तालीम दी जाती है लोगों को सताने का इसी तरीके से हम लोगों के अंदर भी कुछ लोग ऐसे हैं जो बजाहिर बिलकुल सूफी लगते हैं संत लगते हैं मगर लोगों में महबत की जगा नफरत बाटते हैं हिंदू भाईयों में भी कुछ ऐसे लोग हैं जो बाहर से जोगी लगते हैं अंदर से मुकमल डाकू होते हैं ऐसे लोगों को इलिए कबीर दाजी ने का कहा आखरी दो हसनों सिवा समाब तो राए प्यार से बोलो सुखान अल्ला क्या तालीम दिया क्या कहा एक बार और महपत से दोनों हा तो बोलरा कर बोलो सुखान अल्ला कि तन्हे को जोगी सब करें अरे तने को जोगी सब करें मने को विर लागो तने को जोगी सब करें मने को विर लागो सब करें जो मन विर लागो जोगी सब करें जोगी सब करें किताब का नाम मैंने बताया था किताब का नाम बादस खुदा है उसमें उन्हों ने आले रसुल ने मुस्तफा की शान में लिखा क्या लिखा दो शेर सुलूल सुछान लागो के कोटी कोटी प्रणाम नत मस्तक सकल प्राजा जनम कोटी कोटी प्रानाम नत मस्तक सकल प्राजा जनम है तीन पंधू तयान थी अभी नन्दा नमसु सु आगतम शाहि उमम बुलू शाहि उमम और जनमती ती द्वाद श्राभी गुलू अवलम शुभ मंगलमू जनमती ती द्वाद श्राभी गुलू अवलम शुभ मंगलमू प्रादी भादी भूत लोकी प्रादी माधी सुंदरमू शाहि उमम बुलू शाहि उममू अल्ला तबारह कवत अला कुरान करीम में इरशाद फरमाता है लगद कान लकुम फी रसूलिल्ह आगे उस्वतन हसन बुल सुखान लगद तहकीत के रसूल की जिन्दगी तुम्हारे लिए नमून आए अमल है तबी दुडो कर अकवाल ने कहा अगर जन्द में जाने का इरादा हो तमामी का गले में डालो पटा मुहम्मद की खुलामी का और की मुहम्मद से वफा तूने तो हमों तेरे हैं ये जहां चीज है क्या लोह कलम तेरे हैं अस्तग्फिर अल्लाहा रभी मिन कुली जंबी वहत बिले यार सब्लो पढ़ लिए ला इलाहा इल्लाहा अदाना नहें हत को उठाये जल्दी से उठाये परिश्चने जो आए हैं उन्हें भी गवाव बना लिजिए बलन आवास से परना यापको ला इलाहा इल्लाहा मुं स्कुरा करते पढ़िये इसलिए किसे बाद की सुन्थम्न था है सुन्त सुछानल Bremen मुंस्कुरा करके पढ़ियेगा सही आदमी Last ला इलाह इल्लाह मुहम्मदु र्रसुल्लाह सुल्लाहु तालाहु आलियु वसल्म खुब की सेरे चमन फूल चुन इशाद रहे बाग आ जाता हूँ मैं गुल्शन आपका बाद रहे गुल्शन गहा तो फूल खीलते रहेंगे जिन्दगी रही तो नसीम अल्कादरी मिलते हैं और कहीं न कहीं जरूर मिलते रहेंगे वामा वलेञा इल्लाह अस्सलाम उल्यकुम रह्मतुम